नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak. आप देखना शुरू कर चुके हैं India West Indies special Run Tantra. देखो, पहले मैच में जब 115 का टारगेट बनाने में हमारे पांच विकेट गिर गए ना, तो बहुत हल्ला मचा था। मैंने मामला रफा दफा इसलिए कर दिया क्योंकि मुझे पता था कि ऊपर नीचे तो चलता रहता है,
सह लेंगे थोड़ा सा।
लेकिन दूसरा वनडे हारने के बाद मुझे लग रहा है कि यहां ऊपर नीचे नहीं चल रहा, सब कुछ नीचे नीचे ही चल रहा है। क्योंकि देखो, बात बस इतनी सी है कि एक ऐसी टीम जो वर्ल्ड कप में क्वालिफाई भी नहीं कर पाई है, वो अगर हमें वन साइडेड हरा दे रही है तो दिक्कत तो है। और ये दिक्कत बहुत बड़ी दिक्कत है अगर दो महीने बाद वर्ल्ड कप भी खेला जाना है, क्योंकि 2006 के बाद से वेस्ट इंडीज ने हमसे जितने भी बायलैटरल वनडे सीरीज खेली है सब हारी है। लेकिन आज ट्रिनिडैड में वो इतिहास बना सकते हैं अगर उन्होंने तीसरा वनडे जीत लिया तो। सोचा तो नहीं था कि इस सीरीज में ऐसा भी मोमेंट आ जाएगा जहां पर हम सीरीज बचाने की टेंशन में पड़े होंगे, लेकिन देखो, सोचा तो हमने भी ये नहीं है कि अपनी क्रिकेट नॉलेज का इस्तेमाल करके आप घर बैठे हजारों रुपए जीत सकते हो। कैसे? कीवी ऐप पर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, इस ऐप को जल्दी से डाउनलोड कर लो और कल सुबह 10 बजे आप जरूर लाइव आना कीवी ऐप पर। और तीसरा वनडे जो आज है ना, उससे जुड़े हम आपसे सवाल पूछेंगे, येस या नो में आपको जवाब देना है और बड़ी आसानी से आप हजारों रुपए जीत सकते हो बिना किसी एंट्री फीस के। कोई एंट्री नहीं है तो भैया फ्री में खेलना तो बनता है ना। और क्रिकेट का नॉलेज दिखाओ, पैसे कमाओ। डिस्क्रिप्शन में जाओ, कीवी ऐप का लिंक दिया है, जल्दी से इस ऐप को डाउनलोड करो। वीडियो पे वापस आते हैं। दूसरा मैच हारने के बाद राहुल द्रविड़ ने कहा कि हम हर मैच पर फोकस नहीं कर सकते, अभी एशिया कप और वर्ल्ड कप जैसे बड़े टूर्नामेंट आ रहे हैं और इसके लिए हमारी पूरी टीम को तैयार होने की जरूरत है। राहुल द्रविड़ ने यह बात तब कही जब उन पर Rohit Sharma, Virat Kohli को रेस्ट देने का सवाल किया गया था। अब राहुल भाई ग्रेट हैं, बल्कि मेरे हिसाब से ग्रेटेस्ट हैं, लेकिन क्या ज्यादा लॉजिकल यह बात नहीं होगी कि अब जब वर्ल्ड कप में सिर्फ दो महीने बाकी हैं और आप ऑलरेडी अपने कई सारे प्लेयर्स को रेस्ट दे चुके हैं और कई चोट की वजह से पहले से खेल नहीं पा रहे हैं, तो आप जो प्लेयर अवेलेबल है उनको पूरी मैच प्रैक्टिस दे दो भैया। हैं? कोहली और रोहित को रेस्ट देने का क्या मतलब बनता है जब इसके बाद होने वाली टी ट्वेंटी और उसके बाद आयरलैंड सीरीज में ऑलरेडी इन दोनों को नहीं खेलना है, तो फिर यहां पर उनको रेस्ट क्यों दिया जा रहा है जबकि हमारे पास अब मुश्किल से दस वनडे मैच भी खेलने को नहीं बचे हैं वर्ल्ड कप से पहले। लेकिन क्योंकि इंदिरा नगर के गुंडे ये बोल चुके हैं कि हर मैच इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप ये मान के चलिए कि आज भी आपको रोहित और कोहली टीम में नजर नहीं आएंगे।
क्या बात कर रहा है?
लेकिन देखिए, इसका एक दूसरा पॉइंट भी है। बिना रोहित और कोहली के मैच हार जाने का मतलब है कि इनके अलावा आपकी टीम में कुछ है ही नहीं। चलो ये मान लिया कि ये दोनों नहीं थे इसलिए हम दूसरा मैच हार गए, लेकिन हारे भी ऐसी टीम से जो वर्ल्ड कप में क्वालिफाई भी नहीं कर पाई है। स्कॉटलैंड और जिम्बाब्वे जैसी टीम से हार गई है। और अभी स्कॉटलैंड और जिम्बाब्वे में तो Virat Kohli और Rohit Sharma नहीं खेलते ना, क्योंकि उन्होंने तो वेस्टइंडीज को हरा दिया है। इसका मतलब यह है कि बिना रोहित और कोहली की Team India जिम्बाब्वे और स्कॉटलैंड के लेवल पर भी नहीं है। अगर ऐसा है तो बड़ी चिंता की बात है। इस पूरी सीरीज में अभी तक एक हाई पॉइंट खाली ईशान किशन रहे हैं, जिन्होंने दोनों मैच में अच्छी बैटिंग करी है। दूसरी तरफ सूर्या भैया के लिए आखिरी मौका हो सकता है। यहां पर अच्छा परफॉर्मेंस न करने का मतलब है कि पहले एशिया कप से और उसके बाद वर्ल्ड कप से ड्रॉप हो जाना, क्योंकि अब आयरलैंड सीरीज में बुमराह अगर वापस आ गए हैं तो भैया एशिया कप में केएल राहुल और श्रेयस अय्यर भी वापस आ ही जाएंगे। अब इंडिया को थोड़ा साइड में रखकर वेस्टइंडीज की बात करें तो उनको भी पूरा क्रेडिट देना पड़ेगा बाबू भैया।
कप्तान शे होप के लिए मैं काफी खुश हूं। एक ऐसी टीम जिसमें बाकी सब खिलाड़ियों ने अपने आप को बड़ा हिटर बनाकर टी ट्वेंटी क्रिकेट का स्पेशलिस्ट बना लिया और अपनी टीम छोड़कर दुनिया भर की क्रिकेट लीग खेलने लगे, वहां शे होप अपने बेसिक्स पर डटे रहे। उन्होंने अपने खेलने का अंदाज नहीं बदला, दुनिया के बेहतरीन वनडे बल्लेबाजों में से एक बने और इसका परिणाम वेस्ट इंडीज टीम को देखने को मिल रहा है। वर्ल्ड कप क्वालिफायर हारने से बुरा वेस्ट इंडीज के लिए अब और कुछ नहीं हो सकता था, लेकिन क्वालिफायर के फौरन बाद अगर वो Team India को एक सीरीज हरा देते हैं तो ये उनकी रोड टू रिकवरी हो जाएगी और इंडिया जैसे सुपर पावर को हराकर 2027 वर्ल्ड कप की शुरुआत करने से बेहतर और क्या हो सकता है। खैर, इस ग्राउंड में अभी तक सिर्फ एक इंटरनेशनल मैच हुआ है, तो दोनों ही टीमें पिच से तो अनजान होंगी, लेकिन किचकिच दोनों टीमों को भली भांति पता है। आपके हिसाब से आज होने वाले मैच में फेवरेट टीम कौन है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और कमेंट से थोड़ा ही ऊपर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा कीवी ऐप का, तो उस पर क्लिक करके इस ऐप को अपने फोन में डाउनलोड करो। पूरा हिंदुस्तान इसको डाउनलोड कर रहा है, क्यों? क्योंकि क्रिकेट की नॉलेज दिखाकर यहां पर आप डेली हजारों रुपए जीत सकते हो। अब आज का मैच देखोगे ना तो कल सुबह इसी मैच से जुड़ा कुछ सवाल पूछूंगा, येस या नो में जवाब देकर, फ्री में है, कोई एंट्री फीस नहीं है, फ्री में आप क्विज खेलो और हजारों रुपए जीत सकते हो। ठीक है, तो जल्दी से ऐप डाउनलोड करो और चैनल सब्सक्राइब करके जाना। Thank you for watching, जल्दी मिलते हैं, जय हिंद।
Run तंत्र।